दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर, जहां हम आपको रोजमर्रा के विज्ञान के बारे में सरल शब्दों में जानकारी देते हैं। आज हम बात करेंगे एक महत्वपूर्ण विषय पर, जिसका नाम है M-POX, जिसे पहले मंकीपॉक्स के नाम से जाना जाता था। तो चलिए शुरुआत करते हैं। M-POX monkeypox क्या है? M-POX एक दुर्लभ वायरल बीमारी है जो मंकीपॉक्स वायरस की वजह से होती है। यह वायरस ऑर्थोपॉक्स वायरस समूह का हिस्सा है, जिसमें चेचक स्मॉल पॉक्स का वायरस भी शामिल है। हालांकि मंकीपॉक्स चेचक जितनी गंभीर बीमारी नहीं है, फिर भी इसके लक्षण और फैलाव के तरीके कुछ हद तक समान हैं। इस बीमारी की शुरुआत और फैलाव। पहली बार पहचान। मंकीपॉक्स का पहला मामला उन्नीस सौ अट्ठावन में डेनमार्क में शोधरत बंदरों में पाया गया था, इसलिए इसे मंकीपॉक्स नाम दिया गया। लेकिन पहला मानव मामला 1970 में कांगो में दर्ज किया गया। संक्रमण क्षेत्र। यह बीमारी मुख्य रूप से अफ्रीका के मध्य और पश्चिमी भागों में पाई जाती थी, खासकर ग्रामीण इलाकों में, जहां लोग संक्रमित जानवरों के संपर्क में आते थे। हालिया फैलाव। 2022 में मंकीपॉक्स का बड़ा प्रकोप अफ्रीका के बाहर भी देखा गया, जहां यूरोप, उत्तरी अमेरिका और अन्य महाद्वीपों में मामले सामने आए। इसने वैश्विक स्वास्थ्य के लिए चिंता पैदा की, जिससे इस पर रिसर्च और मॉनिटरिंग बढ़ गई। फैलाव के तरीके। जानवरों से इंसानों में फैलाव। मंकीपॉक्स एक ज़ूनोटिक बीमारी है, यानी यह जानवरों से इंसानों में फैलती है। माना जाता है कि वायरस के मुख्य स्रोत रोडेंट्स होते हैं, जैसे गिलहरी और गाम्बियन पाउच रैट्स, लेकिन गैरमानव प्राइमेट भी संक्रमित हो सकते हैं। इंसान से इंसान में फैलाव। यह वायरस निम्नलिखित तरीकों से इंसान से इंसान में फैल सकता है। सीधा संपर्क, संक्रमित व्यक्ति की त्वचा के घावों, शरीर के तरल पदार्थों या श्वसन की बूंदों के संपर्क में आने से। संपर्कित वस्तुएं जैसे बिस्तर, कपड़े या अन्य वस्तुएं जो संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आई हों। श्वसन की बूंदें लंबे समय तक एक दूसरे के पास रहने पर बड़े श्वसन बूंदों के माध्यम से भी फैल सकता है, हालांकि यह कम आम है। लक्षण। इंक्यूबेशन पीरियड आमतौर पर लक्षण 5 से 21 दिनों के बीच दिखाई देते हैं, संक्रमण के एक से दो हफ्ते बाद। प्रारंभिक लक्षण शुरुआत में फ्लू जैसे लक्षण होते हैं, जैसे बुखार, सिरदर्द, मांसपेशियों में दर्द, पीठ दर्द, थकान, लसीका ग्रंथियों की सूजन जो मंकीपॉक्स और चेचक में अंतर करता है। शुरुआती लक्षणों के बाद आमतौर पर चेहरे से एक दाने का विकास शुरू होता है, जो धीरे धीरे शरीर के अन्य हिस्सों में फैल जाता है, जैसे हथेलियां और तलवे। एक मैक्यूल्स लाल, सपाट धब्बे। दो पैप्यूल्स उठे हुए बम्प। तीन वेसिकल्स तरल से भरे फफोले। चार पस्ट्यूल्स मवाद से भरे घाव। पांच स्कैब्स अंत में पस्ट्यूल्स पपड़ी बन जाते हैं और गिर जाते हैं। अधिकांश मामलों में यह बीमारी हल्की होती है, लेकिन गंभीर मामलों में द्वितीयक संक्रमण, निमोनिया, मस्तिष्क की सूजन, एन्सेफ्लाइटिस और कुछ मामलों में मौत भी हो सकती है। डायग्नोसिस। निदान आमतौर पर विशिष्ट दाने और लक्षणों के इतिहास के आधार पर किया जाता है, खासकर उन क्षेत्रों में जहां मंकीपॉक्स महामारी के रूप में पाया जाता है। प्रयोगशाला परीक्षण। पुष्टि के लिए प्रयोगशाला परीक्षण किए जाते हैं, जैसे पीसीआर, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन त्वचा के घावों या शारीरिक तरल पदार्थों से वायरल डीएनए का पता लगाने के लिए। सीरोलॉजी, वायरस के खिलाफ एंटीबॉडी का पता लगाने के लिए, हालांकि यह कम उपयोग किया जाता है। इलाज। सपोर्टिव केयर। मंकीपॉक्स के लिए कोई विशेष इलाज नहीं है। इलाज लक्षणों को कम करने और जटिलताओं को रोकने पर केंद्रित होता है। तरल पदार्थ का प्रबंधन, दर्द निवारक दवाएं, द्वितीयक बैक्टीरियल संक्रमण का इलाज, एंटीवायरल्स, गंभीर मामलों में टेकोविरिमैट, टीपीओएक्सएक्स जैसे एंटीवायरल ड्रग्स का उपयोग किया जा सकता है, जो मूल रूप से चेचक के लिए विकसित किया गया था। वैक्सीनेशन, चेचक के लिए विकसित किए गए टीके जैसे जिन्यूज, इम्वामुने इम्वैनिक्स मंकीपॉक्स के खिलाफ सुरक्षा प्रदान करते हैं। ये टीके उन लोगों को दिए जा सकते हैं जो जोखिम में हैं, जैसे हेल्थ केयर वर्कर्स या संक्रमित व्यक्तियों के संपर्क में आने वाले लोग। सार्वजनिक स्वास्थ्य उपाय। मंकीपॉक्स के फैलाव को रोकने के लिए स्वास्थ्य अधिकारी निम्नलिखित सलाह देते हैं। ऐसे जानवरों से बचें जो वायरस का स्रोत हो सकते हैं, खासकर महामारी वाले क्षेत्रों में। अच्छी स्वच्छता का अभ्यास करें और घावों की सही देखभाल करें ताकि इंसान से इंसान में संक्रमण का खतरा कम हो। जोखिम वाले लोगों का टीकाकरण जैसे कि स्वास्थ्यकर्मी और संक्रमित व्यक्तियों के संपर्क में आने वाले लोग। वैश्विक प्रतिक्रिया। हाल के प्रकोपों के कारण वैश्विक निगरानी और रिपोर्टिंग में वृद्धि हुई है।
जैसे WHO और सीडीसी जैसे स्वास्थ्य अधिकारियों ने मंकीपॉक्स के फैलाव की निगरानी और नियंत्रण के लिए दिशानिर्देश जारी किए हैं। सार्वजनिक जागरूकता, जनता को मंकीपॉक्स के लक्षण, संक्रमण के तरीके और रोकथाम के बारे में जानकारी देने के लिए शिक्षा अभियानों की शुरुआत की गई है। रिसर्च और डेवलपमेंट उपाय। रिसर्च जारी है ताकि वायरस के फैलाव के तरीके, अधिक प्रभावी इलाज और बेहतर निदान उपकरणों के विकास को समझा जा सके। भविष्य की चिंताएं। महामारी की संभावना, हालांकि मंकीपॉक्स कोविड 19 जैसे श्वसन वायरसों की तरह आसानी से नहीं फैलता, फिर भी हाल के प्रकोपों ने इसके व्यापक फैलाव की संभावना को उजागर किया है, खासकर अगर वायरस म्यूटेट करता है या सार्वजनिक स्वास्थ्य उपाय प्रभावी रूप से लागू नहीं होते हैं। वैक्सीन और इलाज की उपलब्धता। सुनिश्चित करना कि वैक्सीन और इलाज सभी प्रभावित क्षेत्रों में, विशेष रूप से कम संसाधन वाले क्षेत्रों में उपलब्ध हो, एक महत्वपूर्ण चुनौती है। वन्यजीव और पर्यावरणीय कारक। मंकीपॉक्स जैसी जूनोटिक बीमारियों के फैलाव में वन्यजीव और पर्यावरणीय बदलावों की भूमिका सार्वजनिक स्वास्थ्य के लिए एकीकृत दृष्टिकोण की आवश्यकता को उजागर करती है, जिसमें पारिस्थितिकी तंत्र के कारकों को भी ध्यान में रखा जाए। M POX एक वैश्विक स्वास्थ्य चिंता बनी हुई है, खासकर हाल के प्रकोपों के बाद। इस बीमारी से निपटने के लिए सतर्कता, रिसर्च और अंतर्राष्ट्रीय सहयोग आवश्यक होंगे। तो दोस्तों, उम्मीद है कि आपको M POX के बारे में ये जानकारी उपयोगी लगी होगी। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें।